दोस्तों, आज के इस सत्र में मैं एक साथ दो डिग्री करने के बारे में कुछ संशय का निवारण करने जा रहा हूँ। एक साथ दो डिग्री विशेषकर जो लोग अनुवादक बनना चाहते हैं उनके लिए यह काफ़ी हितकारी है। जैसे एक पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री अर्थात एक एमए की डिग्री और साथ में एक पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा ट्रांसलेशन में। कुछ मित्रों को यह संशय है कि ये जो pgdt है वह डिग्री की श्रेणी में नहीं आता। इस विषय पर सोशल मीडिया में विभिन्न प्रकार की भ्रांतियां भी हैं। तो आज इन समस्त प्रश्नों का जवाब मैं आपको देने जा रहा हूं और सारे संशय मिटाने के तरीके बताने जा रहा हूं। आशा करूंगा आप अंत तक इस वीडियो के साथ जुड़े रहेंगे ताकि जितने भी प्रश्न अभी तक मुझे मिले हैं उन सब का समाधान कर सकूं। सबसे पहले तो मैं उन मित्रों का यह संदेह दूर कर दूं। कुछ लोगों का कहना है कि PGDT is not a degree, PGDT एक प्रकार का डिप्लोमा है। अपनी तरफ से आप सही हैं, लेकिन अगर Indira Gandhi national open university की बात माने या ignou की बात माने तो ignou ने एक आरटीआई के जवाब में यह लिखा है कि आरटीआई आप मेरे पीछे देख सकते हैं, उसकी प्रति अगर आप चाहें तो मैं आपको भेज सकता हूं। उसमें ignou ने यह लिखा है कि एक पीजी डिग्री और साथ में छः महीने से अधिक अर्थात एक साल या एक साल से अधिक की कोई भी डिग्री एक साथ नहीं कर सकते। साथ में उन्होंने यह भी लगा दिया है कि ओपन माध्यम से या रेगुलर से या एक ignou से या एक दूसरे स्थान से आप कहीं भी नहीं कर सकते, अगर करते हैं तो वह अवैध होगा। इस चीज़ का विवरण ignou ने अपने प्रॉस्पेक्टस के पेज नंबर 194 से 196 के बीच में 6.6 पैरा में ये दिया हुआ है। उसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि एक यूनिवर्सिटी से या अलग-अलग यूनिवर्सिटी से आप एक साथ दो डिग्री, और डिग्री में उन्होंने छः महीने से अधिक अवधि की के जो भी पाठ्यक्रम है उनको शामिल किया है, तो वह लिखा हुआ है। अब संशय यह आता है कि कभी कोई व्यक्ति यदि नौकरी के लिए जाता है, जैसे एम्स के किसी कार्यालय में और कुछ एक मंत्रालय में जब ऐसे अभ्यर्थी गए थे चयन परीक्षा के लिए, तो वहाँ उन्हें सिर्फ इस बात के लिए निकाल दिया गया कि आपने दो डिग्री एक साथ की है। इस विषय पर सही रूप से वो अपनी बात रख नहीं पाए होंगे या फिर हो सकता है वहाँ के प्रशासनिक अधिकारी उनकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं रहे होंगे। आज की इस वीडियो में मैं इस समस्या के हल के बारे में भी आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। सबसे पहले यह जान लें कि DEB है, DEB करके एक संस्थान है, डिस्टेंस एजुकेशन बोर्ड कह लीजिए या उसका डायरेक्टरेट कह लीजिए। सन 2012 तक यह ignou के पास हुआ करता था और 2012 में ignou ने अपने लेटर हेड पर यह लिख करके दिया है कि एक साथ एक डिग्री और एक सर्टिफिकेट कोर्स या एक डिप्लोमा कोर्स या एक पीजी डिप्लोमा कोर्स किया जा सकता है, यह मान्य है।
यह जो निर्णय था या ignou ने अपने वेबसाइट पर यह डाला है, इस निर्णय के पीछे उन्होंने यह लिखा है कि यूजीसी की एक बैठक हुई थी, उस बैठक में यह निर्णय लिया गया था कि छात्रों को एक साथ दो डिग्री करने की इजाज़त दी जाए और इस संबंध में यूजीसी ने विभिन्न विश्वविद्यालय से उनका अभिमत मांगा था और अभिमत मांगने के साथ ही उन्होंने यह चीज़ दे दिया था। यह जो पत्र है वह यूजीसी के वेबसाइट पर डीईबी वाले कॉलम में जब आप जाएंगे, डीईबी वाले पेज में, तो उसमें सीरियल नंबर 69 पर, हो सकता है कुछ आगे पीछे हुआ हो, लेकिन सीरियल नंबर 69 पर वह पत्र अब भी उपलब्ध है जिसमें लिखा हुआ है कि आप ऐसा ऐसा कर सकते हैं। यह पत्र ignou के लेटर हेड में है। इसके अलावा अगर आप सर्च करेंगे तो वह इंक साइन किया हुआ, मतलब किसी अधिकारी का हस्ताक्षरित पत्र भी मिल जाएगा। अब यदि आपने दो डिग्री एक साथ कर लिया है और आप किसी ऐसे संस्थान में जाते हैं जहां आपसे कहा जाए कि नहीं आप एक साथ दो डिग्री करते हैं तो वह मान्य नहीं होगा, तो आप सन 2012 का वह जो अधिसूचना है उसकी प्रति आप उस संस्थान में दिखा करके उनसे अनुरोध करें कि सर 2012 से इस बात की इजाज़त दी गई थी, यूजीसी ने भी दिया था और ignou ने भी दिया था और इसके अंतर्गत मैंने यह पाठ्यक्रम किया है। यह तो वही बात जिन लोगों ने पहले कर लिया है उनके लिए क्या उपाय है। और मैं आपको बताऊं कि कुछ ऐसे मित्र हैं जो असमंजस में पड़े थे इसको लेकर के, और उन्होंने मैं उन, मुझे फ़ोन किया और मैंने उन्हें इस पत्र की प्रति उपलब्ध कराई, जिसके बाद उनकी नियुक्ति हो गई। तो यह संशय यहाँ दूर होता है। एक चीज़ मैं और बता दूं, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इस बात पे कहीं आपत्ति नहीं करती है कि आपने दोनों एक साथ किया है या अलग-अलग किया है, लेकिन जब आप संस्थान में नियुक्ति पत्र लेकर के जाते हैं तो वहाँ आपत्ति होती है और आप नौकरी लगते लगते अगर इस तरह की बात हो जाए कि आपका, आपकी पात्रता वहाँ ख़त्म की जा सकती है तो सबके लिए दुखद बात होगी। इसलिए पहले वह जो पत्र है उसकी एक प्रति प्रिंट निकाल करके आप रख लें जिन लोगों ने कर लिया है। अब बात करते हैं दूसरी बात, जिसमें ignou के प्रॉस्पेक्टस में यह लिखा हुआ है कि एक साथ आप दो डिग्री नहीं कर सकते। यदि ignou अपने प्रॉस्पेक्टस में यह लिख देती है और फिर अगर आप ignou से ही यह पाठ्यक्रम करते हैं तो सही में आप गलत काम कर रहे हैं। फिर करें तो क्या करें, हम क्या ऐसा करें कि हम ये पाठ्यक्रम भी पूरा कर लें और हमारे ऊपर आंच भी ना आए। मैं आपको बताऊं, सन 2016 का एक पत्र है यूजीसी का, वह पत्र मैं स्क्रीन में दिखा रहा हूं आपको। उस पत्र के अनुसार 2012 का जो निर्णय लिया गया था उस निर्णय के ऊपर किसी भी विश्वविद्यालय ने कोई भी राय नहीं दी, और राय नहीं दी तो उसकी स्थिति में परिवर्तन कर दिया गया, अर्थात वो मान्यता 2016 से फिर समाप्ति की ओर बढ़ गई।
इस विषय में अगर आप यूजीसी की साइट पर देखें तो और कोई पत्र नहीं मिलता। उन्होंने जो पत्र जारी किया है उस पत्र में first degree and masters degree का एक हवाला दिया है सन 2013 के एक पत्र का। हालांकि 13 का वह जो गजट सूचना है आप उसको ढूंढेंगे तो उसमें भी कोई जानकारी नहीं मिलती इस प्रकार के पाठ्यक्रमों के बारे में। लेकिन कहीं एक जगह यह बात ज़रूर मिली है कि विश्वविद्यालय अपना पाठ्यक्रम तय करने के लिए स्वतंत्र हैं और मुझे लगता है शायद इसी स्वतंत्रता का लाभ उठाकर ignou ने यह कह दिया कि आप एक साथ एक वर्ष का पाठ्यक्रम और दूसरा लंबी अवधि का अर्थात कोई भी डिग्री कोर्स नहीं कर सकते। इसके कारण ignou ने इस नियम को बनाया है और उसके कारण लोग असमंजस की स्थिति में हैं। लेकिन यहीं जब हम किसी दूसरे विश्वविद्यालय के वेबसाइट पर जाते हैं और ऐसे पाठ्यक्रम करना चाहते हैं, जैसे हाल ही में कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय, स्क्रीन पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने 2020-21 का जो प्रॉस्पेक्टस जारी किया है उसमें स्पष्ट रूप से लिखा है कि आप एक साथ इस तरह के दो पाठ्यक्रम में शामिल हो सकते हैं। उसके लिए आपको अलग-अलग फॉर्म भरना पड़ेगा और अलग-अलग फ़ी चुकानी होगी, वो करने के बाद आप कर सकते हैं। अर्थात एक विश्वविद्यालय आपको कहता है। इसके अलावा महावीर वर्धमान विश्वविद्यालय है, हिंदी का ही विश्वविद्यालय है, उसके भी प्रॉस्पेक्टस में, वो भी मैं प्रॉस्पेक्टस में भी लिखा हुआ है कि आप एक साथ एक pgdt और एक डिग्री अर्थात पीजी या फिर अंडर ग्रेजुएट कोर्स कर सकते हैं, उसमें कोई आपत्ति नहीं होती है। और भी कुछ विश्वविद्यालय हैं जिसमें महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय है, उसमें भी यदि आप इस तरह से पाठ्यक्रम करते हैं तो आपको अपना पाठ्यक्रम करने में कोई असुविधा नहीं होगी और चूंकि उनके प्रॉस्पेक्टस में लिखा हुआ है तो वह पूर्णतः मान्य है। सन 2020 में मार्च अप्रैल के दौरान विभिन्न समाचार पत्रों में यह समाचार आया था कि आप एक साथ दो डिग्री कर सकते हैं और इसके लिए यूजीसी ने अनुमोदन दे दिया है। हालांकि यह बात समाचार पत्रों तक ही सीमित रही। मैंने जब यूजीसी से इसकी अधिसूचना की प्रति मांगी या अन्य जगह देखने का प्रयास किया तो कहीं अधिसूचना नहीं मिली। बाद में यूजीसी को किए गए एक आरटीआई में यह जवाब आया कि इस तरह का निर्णय लिया गया है और उसको अनुमोदन के लिए शिक्षा मंत्रालय भेजा गया है। बाद में पता लगा कि शिक्षा मंत्रालय ने उस फाइल को पुनः यूजीसी के पास कुछ ऑब्जर्वेशन लगा करके वापस भेज दिया है और अभी तक फिर शिक्षा मंत्रालय से इसका अनुमोदन नहीं मिला। और जब तक शिक्षा मंत्रालय अनुमोदन नहीं कर सक कर देता तब तक कोई भी नियम अखबारों में भले आ जाए, स्थायी रूप से वह मान्य नहीं होता।
अब समस्या यह आती है कि यदि आपको एक साथ एक एमए और एक pgdt या एक ग्रेजुएशन डिग्री और एक pgdt साथ में करनी हो, ग्रेजुएशन के बाद तो खैर नहीं कर सकते, एमए के बाद ही करनी हो तो आप क्या करेंगे? सबसे पहली बात कि अगर ignou नहीं इजाज़त देती है तो आप दूसरे विश्वविद्यालय में चले जाएं, जैसे वर्धमान महावीर विश्वविद्यालय है, राजस्थान कोटा का है, इसके अलावा महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय है, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय है। इस तरह के विश्वविद्यालय आप ढूंढें और फिर वहाँ से एक साथ दोनों पाठ्यक्रम में प्रवेश ले लें। अब जब ऐसे विश्वविद्यालय में आप प्रवेश ले लेंगे तो आपकी सुविधा खत्म हो जाएगी। मैं मानता हूँ ignou की पैठ बहुत अच्छी है और भारत के विभिन्न शहरों में इसके परीक्षा केंद्र हैं, लेकिन अगर आप ignou से इस तरह से दो डिग्री करते हैं तो ignou उसको अमान्य कर देती है। तो ऐसी स्थिति में क्यों ना आप इसका लाभ उठाएं और जो विश्वविद्यालय आपको दे रही है वहाँ से लें। अब जैसे मान लीजिए कुछ लोग दिल्ली विश्वविद्यालय से नियमित से या कहीं से भी रेगुलर से नियमित से एमए पाठ्यक्रम कर रहे हैं और वो चाहते हैं, क्योंकि देखिए आज के समय में कोई भी नहीं चाहता कि हम पाँच साल छः साल दस साल पढ़ते रहें और जब नौकरी के लिए आएँ तो उम्र चली जाए। ऐसी स्थिति में आप ऐसे विश्वविद्यालय ढूंढें और वहाँ से आप pgdt कर लें और एक रेगुलर से कर लें, या फिर आप एमए और pgdt दोनों जो एक विश्वविद्यालय कराए वहाँ से कर लें और वहाँ से करने के बाद आपकी पात्रता बन जाती है और बन जाने के बाद फिर आप नौकरी के लिए तैयार हो जाते हैं। मित्रों, मुझे लगता है जिन लोगों को संशय अभी तक रहा होगा Dual Degree को लेकर के, इस वीडियो में मैंने उनके कतिपय प्रश्नों का जवाब देने का प्रयास किया है। अभी भी अगर आपको संदेह है तो आप अपनी तरफ से शिक्षा मंत्रालय को या यूजीसी को चिट्ठी लिख करके जानकारी मांग सकते हैं। और पुनः एक बार मैं दोहराऊंगा कि ignou से ना करके आप दूसरे विश्वविद्यालय से ऐसे पाठ्यक्रम करें। बस वही होगा कि आपको उस विश्वविद्यालय के राज्य में जा कर के परीक्षा देनी होगी, दे आइएगा, क्योंकि जब लाभ मिलना है तो इस तरह से थोड़े खर्च भी कर सकते हैं। चलिए फिर हम अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, धन्यवाद।